जब भी कोई बड़ा स्टार किसी नशीले पदार्थ का एड करता है तो लोग उंगलिया उठाते हैं और उन्हें रोकते हैं कि पैसों के लिए ऐसा मत करो इस तरह के आड्स मत करो दूसरे लोगों पर गलत असर पड़ता है जो लोग आपको फॉलो करते हैं उन्हें गलत मैसेज जाता है जब आजयर देवगन, शारुक कान, अक्षे कुमार, टाइगर श्रॉफ ने पान मसाला का एड किया तब भी लोगों ने उंगलिया उठाई लेकिन इसके रिटर्न में इन आक्टर्स की तरफ से जवाब किया आया कि पान मसाला का एड है, उस पर वार्निंग लिखी है और सभी को पता है कि ये शूट है, ये असल जिन्दगी में पान मसाला नहीं खाते हैं लेकिन आज एक ऐसा वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, उस वीडियो के बाद आपको ये समझ आ जाएगा कि जब भी कोई बड़ा स्टार इस तरह की चीज़ प्रमोट करता है तो उसका असर किस हद तक होता है, मासूम जन्ता को ये समझ नहीं होती है कि इन आक्टर्स ने असल में पानमसाला खाया नहीं है, इन्होंने सिर्फ शूट किया है और इसके उन्हें खूब पैसे मिले हैं, इसलिए उन्होंने इस पानमसाली का प्रचार किया है, लेकिन मासूम जन्ता को ये लगता है कि ये एक्टर्स, इतने बड़े स्टार्स, ये भी पानमसाला पानमसाला खाने से जब इन्हें कुछ नहीं हुआ, तो हमें क्यों होगा? आप देखिए ये विडियो इस बच्चे की और इस बच्चे का जवाब सुनकर आपको एसास हो जाएगा कि किस तरह से इन स्टार्स की वज़े से या इन स्टार्स के ऐसे गलत फैसलों की वज़े स से यंग जनरेशन पर गलत असर पढ़ रहा है, गलत मैसेज जा रहा है. लेकिन ये जो नुकसान सोसाइटी का हुआ है, ये जो नुकसान समाज का हुआ है, ये जो नुकसान आने वाली जनरेशन का हुआ है, इस नुकसान की भरपाई कौन करेगा? इसलिए कहते हैं कि अगर आप बड़े स्टार हो अगर आप बहुत पॉपलर हो तो आप किस ब्रैंड को चूज करते हो वो आपको सोचना समझना चाहिए और उसके बाद फैसला लेना चाहिए सबसे बड़ी बात वो टीम जो आपके लिए दिन रात काम करती है वो आपको ऐसे फैसले लेने कैसे देती है ये एक बहुत बड़ा सवाल है इस बारे में मैं मानूंगी कि आमिता बच्चन ने एक बार कमला पसंद को एंडॉस किया था लेकिन जैसे ही उन्हें पता चला कि ए वेमल का अडे करते हैं उनकी इमेज के साथ याड नहीं जा रहा है और इमेज के अलावा उनकी जो पॉपलारीटी बढ़ रही है उसके हिसाब से उन्हें यह एड नहीं करना चाहिए था